Hi twelfthies, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं तबिता और गाइस आज की इस वीडियो में हम अपने balance of payment चैप्टर को आगे बढ़ाएंगे और आज उसमें हम करेंगे कि balance of payment के कितने कंपोनेंट्स हैं, यानी कि balance of payment में कौन सी चीज़ें हैं जो आती हैं। सो गाइस वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बहुत गलत बात है, जल्दी से सब्सक्राइब करो चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करो फॉर न्यू मोर वीडियोस। और यस, आप अपने डाउट मेरे से इंस्टाग्राम पर मेरी आईडी है Tabita massey पूछ सकते हो या फिर youtube पर कमेंट के थ्रू। तो अब हम स्टार्ट करते हैं अपना चैप्टर जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग है guys, balance of payment. Balance of payment के क्वेश्चंस भी काफ़ी आते हैं। एक इजी वे में आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगी कि कैसे आसानी से आप इस चैप्टर को अंडरस्टैंड कर सकते हो। So guys, balance of payment को दो पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है, यानी कि जब आप balance of payment बनाते हो तो इसमें पहला जो पार्ट होता है उसे हम current account बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Current account. दूसरा जो पार्ट होता है उसे हम बोलते हैं capital account. ठीक है, इसकी एक साइड डेबिट होती है और दूसरी साइड क्या होती है? क्रेडिट साइड होती है। अब आपको डेबिट और क्रेडिट Accounts में अच्छे तरीके से पता है। Credit means all income, income is always credited और एक्सपेंसेस इज ऑलवेज डेबिटेड। ये एक अकाउंटिंग स्टेटमेंट होता है जिसमें हमें अगर हमारे पास पैसा आएगा तो हम क्रेडिट साइड रिकॉर्ड करेंगे, यानी कि इस तरफ, ठीक है। और अगर हमा-, हमारे पास से पैसा जाएगा तो हम डेबिट साइड रिकॉर्ड करेंगे, बिकॉज एक्सपेंस हमेशा डेबिट होते हैं, ठीक है। अब गाइस सबसे पहले जो current account है इसमें चार ट्रांजैक्शन आती है, यानी कि चार टाइप की ट्रांजैक्शंस आती है। तो सबसे पहली जो ट्रांजैक्शन होती है वो होती है export and import of goods, यानी कि अगर आप बाहर से कोई भी गुड्स मंगाते हो, गुड्स कौन से हो सकते हैं जिन्हें आप देख सकते हो, छू सकते हो, फील कर सकते हो, वो गुड्स हैं, ठीक है। चेयर मंगाई, टेबल मंगाई, लैपटॉप मंगाया, कुछ भी मंगाया, वो गुड्स हैं। सो, अगर आप बाहर से सामान मंगाते हो तो उसे इंपोर्ट ऑफ गुड्स कहते हैं, यहाँ से हम बाहर भेजते हैं तो उसे एक्सपोर्ट ऑफ गुड्स कहते हैं। अब अगर हमारे पास किस केस में पैसा आएगा, देखो एक्सपोर्ट करेंगे तो पैसा आएगा, तो हम एक्सपोर्ट जो होता है गुड्स का उसे यहाँ लिखते हैं और इंपोर्ट ऑफ गुड्स को हम यहाँ लिखते हैं क्योंकि इस केस में हमारे पास से पैसा जाएगा, राइट। इनको गाइस मर्चेंडाइज ट्रांजैक्शन भी बोलते हैं, इनको, इसको इनविजिबल ट्रेड भी बोलते हैं। और इसके अलावा एक खास चीज़, इसको specially export and import of goods को हम balance of trade भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Balance of trade. बहुत, अ, इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है ये। Balance of trade मीन्स क्या होता है? The difference between the export and import of goods, यानी कि डिफरेंस बिटवीन द इंपोर्ट या export, export and import of visible items. Goods क्या है? विजिबल आइटम्स है, तो उसका जो डिफरेंस आता है उसको हम balance of trade बोलते हैं।
राइट। तो इसको हम क्या नाम से बोलते हैं? BOT, राइट। इसको किस और नाम से जाना जाता है? Balance of trade, यानी कि difference between the export and import of goods. अब इसके बाद गाइस सेकंड जो ट्रांजैक्शंस होती है वो होती है हमारी export and import of services. Services कौन सी होती है? जैसे बैंकिंग सर्विसेज हो सकती है, आपके ट्रांसपोर्टेशन सर्विसेज हम बाहर से अवेल भी करते हैं और बाहर वालों को देते भी हैं। अब जब हम उनको देंगे सर्विसेज तो हमारे पास पैसा आएगा, यानी कि जब भी हम एक्सपोर्ट करेंगे सर्विसेज का तो पैसा आएगा, और जब हम इंपोर्ट करेंगे सर्विसेज का तो पैसा जाएगा, और इसको हम इनविजिबल ट्रेड भी बोलते हैं, ठीक है। इसके बाद गाइस थर्ड टाइप की जो ट्रांजैक्शन है दैट इज यूनिलेटरल, जिसे हम वन वे ट्रांजैक्शन बोलते हैं, जिसे हम अनरिक्वाइटेड ट्रांजैक्शन बोलते हैं। बाहर वालों ने कोई गिफ्ट भेज दिया आपको, हमारे पास सामान आ गया ना, गिफ्ट आया हमारे पास क्रेडिट साइड, हमने बाहर वालों को कोई गिफ्ट भेजा, पैसा भेजा, कुछ भी भेजा, तो वो इधर आएगा। तो यूनिलेटरल अगर हमें रिसीविंग है यूनिलेटरल की तो वो इधर आएगी, और अगर पेमेंट है यूनिलेटरल की तो वो यहाँ आएगी। इसके अलावा fourth and the last transaction जो current account का पार्ट होता है गाइस, वो होता है इनकम रिसीट या फिर इनकम की पेमेंट। जैसे अगर हमने बाहर कोई एसेट खरीदा, वहाँ से हमें रेंट आना है, तो अगर हमें आ रही है इनकम तो प्लस साइड, और अगर हम पे कर रहे हैं तो वो किस साइड आएगी? इस साइड आएगी। अगर हमारे यहाँ पे बाहर वाला आके अपनी कंपनी खोल कर चला गया, यहाँ से वो इनकम लेके जा रहा है, तो किस तरफ आएगा? डेबिट साइड आएगा, क्योंकि यहाँ से पैसा जा रहा है, ठीक है। तो ये चार टाइप के जो ट्रांजैक्शंस है जो कि डेली रूटीन में हमारा देश दूसरे देशों के साथ करता है। कौन कौन सी transaction? Export and import of goods, second import and export of services, unilateral transfer and income receipt and payment. ये हमारे current account का पार्ट है। फिर क्या होता है इस current account का? फिर गाइज इस current account की टोटलिंग करी जाती है, ठीक है। तो ऐसा ज़रूरी तो नहीं है कि हमारी जो भी, अ, डेबिट साइड है वो क्रेडिट साइड के बराबर आ जाए, यानी कि हमारे इनकम हमारे एक्सपेंडिचर के बराबर आए, ऐसा बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है। तो हमारा अगर ज़रूरी, अ, नहीं है, लेकिन अगर आ गया तो भैया बड़ी खुशकिस्मती की बात है कि हमारा डेबिट साइड क्रेडिट साइड के बराबर हो जाएगा, तो बैलेंस current account होगा। लेकिन अगर हमारा सरप्लस ज़्यादा है, यानी कि इनकम ज़्यादा है और एक्सपेंसेस कम है, तो हम उसे सरप्लस current account बोलेंगे। लेकिन अगर हमारा एक्सपेंडिचर ज़्यादा है तो वो डेफिशिएंट कहलाया जाएगा, यानी कि डेफिशिएंट मीन्स हमें घाटा हो गया, ठीक है। तो हमें कुछ भी हो सकता है, हमें घाटा भी हो सकता है, हम सरप्लस में भी आ सकते हैं। उसके बाद गाइस अगर हमें घाटा होता है तो उसे हम ठीक भी करते हैं। कैसे ठीक करते हैं? बाहर से उधार वगैरह लेके। तो वो सारा किसका पार्ट होता है? capital account का।
capital account कौन सी होती है जिसका दो चीजों से रिलेशन है? पहला लाइबिलिटी से, दूसरा एसेट से। ठीक है, कैपिटल का किससे रिलेशन है? जिससे कैपिटल स्ट्रक्चर में डिफरेंस आता है, कैपिटल स्ट्रक्चर में कुछ फर्क आता है, चाहे वो लाइबिलिटी है चाहे वो एसेट है। अगर आप बाहर से उधार लेते हो तो आपके पास पैसा आता है, तो हम उसे capital account में लिखेंगे, लेकिन किस तरफ? इस तरफ। जब भी आपके पास पैसा आएगा, आप उधार लेके आओ, भले ही पैसा आ रहा है ना, क्रेडिट होगा। और अगर हम किसी को मनी लेंड कर रहे हैं, हम दे रहे हैं, तो वो इस तरफ आएगा, यानी कि अगर हमने मनी दी है तो वो डेबिट साइड आएगी। अब ये तो हुआ गाइस कि बोरो करना, आप उधार लेके आए तो आपके पास पैसा आ गया, हमने क्रेडिट साइड लिखा, भले ही आपकी लाइबिलिटी बढ़ रही है, डजेंट मैटर, लेकिन आपके पास पैसा आ रहा है, आपको ये देखना है। दूसरी चीज इन्वेस्टमेंट, अगर आप बाहर जाके एसेट खरीदते हो तो क्या होता है, पैसा जाता है। तो अगर आप एसेट परचेज करते हो तो डेबिट साइड लिखा जाता है उसे, क्योंकि हमारे पास से पैसा जा रहा है, हमें यहाँ पे पैसे को कंसर्न करना है गाइस। और अगर आप बाहर वाले यहाँ पर आके कोई भी अगर एसेट खरीदेंगे तो हमारे पास तो वो पैसा लेके आएंगे, तभी तो यहाँ पे खरीद रहे हैं। तो अगर हम सेल करते हैं, ठीक है, तो हमारे पास पैसा आएगा, तो वो किस तरफ रिकॉर्ड किया जाएगा, क्रेडिट साइड। तो एसेट चाहे हम बाहर जाके खरीदें तो हमारे पास से पैसा जाएगा, बाहर वाले इंडिया आके खरीदेंगे तो हमारे पास पैसा आएगा, तो वो क्रेडिट साइड आएगा। तो आपको किसे कंसर्न करना है, पैसे को। पैसा आ रहा है, क्रेडिट है, पैसा जाएगा, डेबिट होगा, ठीक है। थर्ड ट्रांजैक्शन जो होती है गाइस, ये होती है फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व की। जो भी हमारी government guys foreign exchange reserve बना के चलती है, इकट्ठा करके चलती है, अगर वो उसमें से कुछ भी विड्रॉ करती है, पैसा निकालती है इकॉनमी में, तो पैसा आता है तो वो क्रेडिट साइड आता है, और अगर वो जोड़ के चलती है तो पैसा कम हो जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पर इसकी टोटलिंग करी जाती है, यानी कि इसका जो भी फर्क आता है उसको बैलेंस किया जाता है इन ट्रांजैक्शंस के थ्रू। अगर हमें नुकसान हो रहा है, अगर हमारे पास जो है हमें डेफिशिट ज़्यादा हो रहा है, घाटा हो रहा है, तो गवर्नमेंट थोड़ा सा बोरो करती है पैसा, तो यहाँ पर आके उसको बैलेंस करा जाता है, यानी कि balance of payment को फाइनली बैलेंस करा जाता है करंट एंड capital account को मिलाकर, राइट। ये पार्ट आपको समझ आएगा गाइस। सो current account की जितनी भी ट्रांजैक्शंस होती हैं वो ऊपर आती हैं, उसके बाद capital account की ट्रांजैक्शंस होती हैं जो तीन टाइप की होती है, ठीक है। अब इसके बाद हम इसे balance of payment को क्या कहते हैं, हम balance of payment को एडजस्ट करते हैं according to our current account and capital account और उसे बैलेंस किया जाता है। तो इसे balance of payment के कंपोनेंट्स कहते हैं गाइस, जिसमें आपके पास जो है डिफरेंस वो कई बार पूछ लेते हैं कि बीओटी का current account के साथ क्या डिफरेंस है, तो बहुत बड़ा डिफरेंस है भाई। current account जो है वो इंक्लूड करता है बीओटी को, and BOT it's just a part of a current account. Current account में चार टाइप की ट्रांजैक्शन आती है, जबकि बीओटी सिर्फ एक ही टाइप की ट्रांजैक्शन इंक्लूड करता है।
तो बहुत आराम से आप इनके डिफरेंस निकाल सकते हो, पता लगा सकते हो, अगर आपके कंसेप्ट इस चीज़ को लेके क्लियर है। अब एक छोटा सा टॉपिक है गाइस जो इस चैप्टर का है, दैट इज स्टार्ट करती हूँ। सो गाइस अब जो छोटा सा टॉपिक है उसका नाम है ऑटोनॉमस एंड accomodating transactions क्या होती है, इस पर काफ़ी बार क्वेश्चन आते हैं गाइस। देखो सबसे पहले हम autonomous transaction को पढ़ेंगे। autonomous transaction होती है जो भी ये ट्रांजैक्शंस हमने पढ़ी है ना, टोटल चार और तीन टाइप के ट्रांजैक्शन, ये autonomous transaction है। यानी कि जो भी ट्रांजैक्शन, इकोनॉमिक ट्रांजैक्शन हम इंटरनेशनल लेवल पर अदर कंट्रीज के साथ करते हैं, जिसका मेन मोटिव क्या होता है, प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन। प्रॉफिट कमाने के लिए तो कर रहे हैं ये सारे काम, है ना। तो ये जो भी ट्रांजैक्शन है इसको हम autonomous transactions कहते हैं। और इसका एक और नया नाम होता है, वो कहते हैं हम अबव द लाइन ट्रांजैक्शंस, ठीक है। अब गाइस ये तो होती है autonomous transactions, आपको पता चल गया, अभी आपने पढ़ी थी। लेकिन accomodating transactions कौन सी होती हैं? accomodating transactions होती हैं गाइस जब हम ये सात ट्रांजैक्शंस कर लेते हैं और हमारा balance of payment में हमें कहीं कमी नजर आती है या सरप्लस नजर आता है, तो उसके रिगार्डिंग जो ट्रांजैक्शंस करी जाती है, यानी कि इसको करेक्ट करने के लिए, उसे हम accomodating transactions कहते हैं। और ये जो होती हैं इसे बिलो दी लाइन ट्रांजैक्शंस भी कहा जाता है, क्योंकि ये किसी, ये इन दोनों के बैलेंस पर डिपेंड होती है और इनका जब एडजस्टमेंट हो जाता है तब हम इनको जब देखते हैं कि सरप्लस है या डेफिशिएंट है और उसको करेक्ट करके हमें उसे बैलेंस करना है, तब हम accomodating transactions करते हैं। तो यानी कि ये सात ट्रांजैक्शंस तो autonomous transactions कहलाती हैं, जो कि प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन है। लेकिन क्योंकि हमारा balance of payment ज़रूरी नहीं है वो सरप्लस में आएगा या डेफिशिएंट में आएगा या इक्वल आएगा, हमें नहीं पता, तो हमें उसे करेक्ट करने के लिए जो ट्रांजैक्शंस करते हैं हम उसे accomodating transactions कहते हैं या फिर बिलो दी लाइन ट्रांजैक्शंस कहते हैं, राइट। सो ये जो ट्रांजैक्शंस है गाइस, जो आप ये करिए आपने ट्रांजैक्शन सातों टाइप की, ये इंडिपेंडेंट ट्रांजैक्शन है, किसी चीज़ पर डिपेंड नहीं है। बट accomodating transaction जो अब आप लास्ट में ट्रांजैक्शन करने वाले हो, ये डिपेंड करती है आपके इन कामों पर कि इनसे हमें सरप्लस हो रहा है, डेफिशिएंट हो रहा है, क्या हो रहा है, उस पर डिपेंड करती है। सो आई होप आपको गाइस डिफरेंस पता चला होगा, जो कि काफ़ी सिंपल सा है। ये था गाइस हमारा balance of payment. अगर कोई भी डाउट हो आप मेरे से पूछ सकते हो कमेंट के थ्रू। Thank you.